दोस्त आज की मेहनत कल तुझे पहचान देगी हर वो लंबी राते जो तुने मेहनत करके विताई है वो तुझे कल जरूर इनाम देगी स्री भागवाद Gita में भी कहा गया है कि जतनी जल्दी अपने जीओं में जिम्मेदाई लेंगे उतनी जल्दी आप सफल होंगे जीओं में कभी भी सही समय नहीं आता बस जब आप सुरूात कर देते हैं तो वही सही समय होता है आप अपने गोल की तरफ ऐसे आगे बढ़ो जैसे सूरज की रोशनी अंधेरे को चीरते हुए आगे बढ़ती है और इस मतलबी दुन्या वालों की बातों पर ध्यान मत दो क्योंकि जब आप सफलता पा लेंगे तो सभी का मुह खुद बेखुद बंद हो जाएगा लेकिन लोगों का मुह बंद करने के लिए आपको अभी पूरी इमानदारी के साथ मेहनत करनी पड़ेगी और क्या किसी ने खूब कहा है कि अगर जिन्दगी सकून में चाहते हो तो काम पर इमानदारी के साथ फोकस करो लोगों के बातों पर ध्यान मत दो और कोई लड़की के पीछे भागता है तो कोई पैसों के पीछे पागल है लेकिन जिन्दगी उसी की बनी है जो अपने सपनों के पीछे पागल है अरे कोई इतना अमीर नहीं कि अपना पुराना वक्त खरीज सके और कोई इतना गरीब भी नहीं कि आने वाला वक्त अपना ना बदल सके इसलिए कभी भी हार मत मानो अरे आज कठी ने कल बत्तर होगा लेकिन कल के बाद का दिन जरूर सुमहरा होगा दोस्तों जिंदगी में ऐसा एक बाद यार रखना कि वही इंसान सिखर तक पहुंसता है जिसकी कमेंटमेंट बहुत तेज होती है और जिसको अपनी पढ़ाई से मोहबत होती है न उनको दोस्तों से बाते करने की फुरसत नहीं होती अरे अगर पढ़ाई करना ही है तो ऐसे करो कि तुमें खुद परगर्ब हो कि हाँ मैंने ये पढ़ाई की है अगर तुम अपने सपने को पूरा करना चाहते हो तो बहाने नहीं इतियास बनाओ क्योंकि पसीने के स्याही से निखे पन्ने कभी बोरे नहीं होते और जो करते हैं मेहनत पर मेहनत उनके सपने कभी अधूरे नहीं होते मानता कभी गिरने में नहीं बलकि गिर कर उठने में है जो इंसान कभी गिबप नहीं करता ऐसे लोगों को आप हरा नहीं सकते जिन्दगी में एक बात याद रखना कि सफल होने के लिए काफी देर तक साहस के साथ मेनत करनी पड़ेगी तो कि इस दुन्य में बिना मेनत के कुछ नहीं मिलता और याद रखना मेरे दोस्त किसमत को कोशने वाले कभी कोशिस ही नहीं करते और जब आप कोशी सी लई करते तो सफलता कहां से मिलेगी और वैसे भी मज़ा तो तब है जब सारी दुनिया आपको कमजोर करने पर तुली हो अरे जब लोग बदल सकते हैं तो किस्मत क्या चीज है और कुछ बनना ही है तो समुद्र बनो लोगों के पसीरे छूटने चाहिए तुम्हारी अवकात नापते नापते इसलिए कहता हूं कि आज डूब कर मेनत कर लो क्योंकि जब कल भरोगे तो सबसे अलग ही निखरोगे और सफलता का मिलना तो हमेशा कनफ़वी होता है बस देखना ये है कि आप उसकी कीमत कितनी चुकाने के लिए तयार है अगर आप उसकी कीमत चुका सकते हो तो जिन्दगी आपको हमेशा सक्सेज ही दिलाएगी